राजनीति विज्ञान विषय में हम लोग पीजी ENTRANCE EXAM वर्ष 2016 का प्रश्न पत्र हल कर रहे थे। इसके पहले भाग में हमने एक से लेकर 50 तक के प्रश्नों को हल किया था। अब हम इसके दूसरे भाग में इक्यावन से सौ तक के प्रश्नों को हल करेंगे। इक्यावनवा प्रश्न है, पैरेटो अभिजात वर्ग के किस सिद्धांत से जुड़ा हुआ है? इसके विकल्प हैं अभिजात वर्ग का संगठनात्मक सिद्धांत, दूसरा है अभिजात वर्ग का आर्थिक सिद्धांत, तीसरा है अभिजात वर्ग का मनोवैज्ञानिक सिद्धांत, चौथा विकल्प है अभिजात वर्ग का बहुलवादी सिद्धांत। जब आप प्लेटो सॉरी पैरेटो के अभिजात वर्ग के सिद्धांत को पढ़ेंगे तो उन्होंने ऑर्गेनाइजेशनल थ्योरी ऑफ एलिट यानी कि अभिजात वर्ग का संगठनात्मक सिद्धांत दिया है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से देश में प्रत्येक प्रांत का भी अलग संविधान है? इसके विकल्प हैं यूके, यूएसए, फ्रांस, भारत। इसका सही उत्तर है यूएसए। यूएसए में यूएसए का संविधान अलग है और उसके जितने भी प्रांत हैं उनका संविधान अलग है। यूएसए का संविधान इसीलिए सबसे छोटा संविधान है क्योंकि वहाँ के जो प्रांत हैं उनका अपना अलग संविधान है। तो यहाँ पर विकल्प दो इसका सही उत्तर है। यूएसए में 50 प्रांत हैं। अगला प्रश्न है, कहाँ की राजनीतिक व्यवस्था में संसदीय सर्वोच्चता आवश्यक तत्व है? इसके विकल्प हैं यूके, भारत, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया। इसका सही उत्तर है यूके। ब्रिटेन की राजनीतिक व्यवस्था में संसदीय सर्वोच्चता यानी कि पार्लियामेंट्री सुपर सुप्रीमेसी पाई जाती है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर संसद द्वारा किसी भी विषय पर कानून बनाया जा सकता है। यूके के संसदीय सर्वोच्चता को इस आधार पर भी विचारकों ने कहा है कि यह सब कुछ कर सकती है, सिर्फ पुरुष को स्त्री और स्त्री को पुरुष नहीं बना सकती है, बाकी यह सारे काम कर सकती है। इस तरह की राजनीतिक व्यवस्था वाली संसदीय सर्वोच्चता यहाँ पर पाई जाती है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, तुलनात्मक राजनीति के अध्ययन का पारंपरिक उपागम उपेक्षा करता है, यानी कि जब हम कंपैरेटिव पॉलिटिक्स को पढ़ते हैं तो उस कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का एक उपागम जिसे हम पारंपरिक यानी कि ट्रेडिशनल अप्रोच कहते हैं, वह किसकी उपेक्षा करता है? इसके विकल्प हैं सरकार के अध्ययन की, संस्थाओं के वर्णन की, संविधानों की तुलना की, आनुभविक जांच की। आप देखेंगे जो ट्रेडिशनल अप्रोच है उसमें सरकारों का अध्ययन होगा, उसमें संस्थाओं का अध्ययन होगा, उसमें संविधानों की तुलना होगी। लेकिन जिस जो चीज वहां पर कमी पाई जाएगी वो होगी इंपेरिकल इन्वेस्टिगेशन यानी कि आनुभविक जांच की। इसलिए यहाँ पर विकल्प चार इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा संघात्मक सरकार का आधारभूत तत्व माना जाता है? यानी कि एक ऐसा फीचर फेडरल गवर्नमेंट का जो महत्वपूर्ण माना जाता है और उस पर वो व्यवस्था काम करती है। पहला है शक्तियों का पृथक्करण, दूसरा है मंत्रिमंडलीय तानाशाही, तीसरा है सामूहिक उत्तरदायित्व, चौथा विकल्प है केंद्र और इकाइयों के मध्य शक्तियों का विभाजन। जब हम बात करते हैं संघात्मक सरकार की या संघीय व्यवस्था की, तो संघीय व्यवस्था वाली सरकार वह होती है जहां पर केंद्र और राज्य यानी कि इकाइयों के बीच शक्तियों का स्पष्ट विभाजन संविधान के द्वारा किया जाता है। Division of power between centre and states. तो यहाँ पर विकल्प चार इसका सही उत्तर है। जब हम ये शक्तियों के पृथक्करण की बात करते हैं, सेपरेशन ऑफ पावर की बात करते हैं, यह अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली की विशेषता है। जब हम सामूहिक उत्तरदायित्व की बात करते हैं तो ये संसदीय है, ये संसदीय व्यवस्था है और सेपरेशन ऑफ पावर अध्यक्षात्मक व्यवस्था है। तो इसको भी आप याद कीजिएगा। अगला प्रश्न है, हर्बर्ट मॉरिसन के अनुसार नौकरशाही है। इसके विकल्प हैं तानाशाही का मूल्य, दूसरा है संसदीय लोकतंत्र का मूल्य, तीसरा है संघवाद का मूल्य और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। हर्बर्ट मॉरिसन ने कहा था कि नौकरशाही जो है वो संसदीय लोकतंत्र का मूल्य है। यहाँ पर विकल्प दो संसदीय लोकतंत्र का मूल्य के बारे में कहा है हर्बर्ट मॉरिसन ने, नौकरशाही की व्याख्या की है कि यह संसदीय लोकतंत्र का मूल्य है। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से सरकार की कौन सी प्रणाली में द्विसदन एक अनिवार्य तत्व है? इसके विकल्प हैं अध्यक्षात्मक प्रणाली, संसदीय प्रणाली, संघात्मक प्रणाली, एकात्मक प्रणाली। जब हम बात करते हैं दो सदनों की, तो दो सदन यानी कि बाइकैमरल जो एसेंशियल फीचर्स है वो संघात्मक यानी कि फेडरल सिस्टम का है। दो सदन होने अनिवार्य हैं। जैसे हम भारत की बात करते हैं लोकसभा, राज्यसभा, अमेरिका की बात करते हैं सीनेट और प्रतिनिधि सभा, तो इस तरह की जो व्यवस्था होती है उन्हें हम संघीय व्यवस्था वाले देश कहते हैं। अगला प्रश्न है, संसदीय सरकार में मंत्रियों की नियुक्ति होती है। इसके विकल्प हैं राज्य की मुखिया के विवेक द्वारा, सरकार की मुखिया द्वारा, तीसरा है सरकार की मुखिया की सिफारिशों से राज्य की मुखिया द्वारा, चौथा है विधानसभा द्वारा। जब हम संसदीय व्यवस्था वाले देशों को देखते हैं जैसे भारत, ब्रिटेन, तो इन देशों में जो मंत्रियों की नियुक्ति होती है वो सरकार की मुखिया की सिफारिश से राज्य के मुखिया के द्वारा होती है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अब यहाँ पर बात आई सरकार का मुखिया कौन होता है, तो सरकार का मुखिया प्रधानमंत्री होता है और राज्य का मुखिया यानी कि पूरे देश का मुखिया राष्ट्रपति होता है। तो प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति जो है मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, सरकार का पहला व्यवस्थित वर्गीकरण दिया गया। इसके विकल्प हैं अरस्तु द्वारा, प्लेटो द्वारा, सुकरात द्वारा, मॉन्टेस्क्यू द्वारा। सरकारों का पहला जो व्यवस्थित वर्गीकरण दिया गया था वह अरस्तु के द्वारा दिया गया। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। आप जानते हैं अरस्तु ने एक व्यक्ति का शासन, कुछ व्यक्तियों का शासन और बहुत से व्यक्तियों के शासन की बात की थी और उन, इसमें उन्होंने सही रूप और विकृत रूप पर चर्चा की थी। अरस्तु ने इन इसके लिए एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का अध्ययन किया था। तो ये भी आपको याद रखना है, अरस्तु ऐसे विद्वान हैं जिन्होंने एक सौ अट्ठावन देशों के संविधानों का अध्ययन किया था, तब आकर के तुलनात्मक अध्ययन के द्वारा उन्होंने सरकार का व्यवस्थित वर्गीकरण किया था। अगला प्रश्न है, सत्ता का आवश्यक तत्व है, यानी कि जो अथॉरिटी है उसका आवश्यक तत्व क्या है? इसके विकल्प हैं बल, वैधता, प्रोत्साहन, प्रभाव। जब हम सत्ता की बात करते हैं तो सत्ता में जो गुण होना चाहिए, अथॉरिटी में जो गुण होना चाहिए वो है वैधता। अथॉरिटी का जो सबसे मुख्य गुण माना जाता है वो माना जाता है वैधता का। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा राजनीतिक विकास का तत्व नहीं है? यानी कि पॉलिटिकल डेवलपमेंट में कौन से तत्व नहीं होते हैं, इसके बारे में हमको बताना है। पहल, पहला है समानता, इक्वलिटी, दूसरा डिफरेंशिएशन, तीसरा प्रॉपर्टी, चौथा है कैपेसिटी। जब आपने कोलमैन और लुशियन पाई को पढ़ा होगा तो कोलमैन और लुशियन पाई ने पॉलिटिकल डेवलपमेंट के तीन तत्वों इक्वलिटी, कैपेसिटी एंड डिफरेंशिएशन पर चर्चा की है। तो इक्वलिटी, कैपेसिटी और डिफरेंशिएशन यानी कि समानता, क्षमता और विविधीकरण, ये तीनों जो हैं पॉलिटिकल डेवलपमेंट के एलिमेंट हैं, संपत्ति उसमें शामिल नहीं है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस देश में महिलाओं ने 1971 में मताधिकार प्राप्त किया? इसके विकल्प हैं ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, मैक्सिको, स्विट्जरलैंड। 1971 में मताधिकार प्राप्त करने वाली महिलाएँ स्विट्जरलैंड की थी। विकल्प चार इसका सही उत्तर है। भारत में आजादी के बाद से ही 1950 से ही महिलाओं को मताधिकार का अधिकार प्राप्त था, लेकिन स्विट्जरलैंड जैसे देश में 1971 में महिलाओं को मताधिकार प्राप्त हुआ था। अगला प्रश्न है, कौटिल्य ने अपने अर्थशास्त्र में किस प्रकार के राज्य की कल्पना की है? इसके विकल्प हैं पुलिस राज्य की, दूसरा है कल्याणकारी राज्य की, तीसरा है कराधान राज्य की, चौथा है सांप्रदायिक यानी कि कम्युनल स्टेट की। जब आप कौटिल्य के अर्थशास्त्र को पढ़ोगे तो उसमें वह एक ऐसे राज्य की कल्पना करते हैं जहाँ पर सभी का कल्याण हो, तो वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं। विकल्प दो इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, कौटिल्य के मंडल में कितने राजा आते हैं? इसके विकल्प हैं चार, छह, बारह, तीस। जब आप कौटिल्य के मंडल सिद्धांत को पढ़ोगे तो कौटिल्य के मंडल सिद्धांत में बारह राजा हैं। तो यहाँ पर विकल्प तीन इसका सही उत्तर है कि कौटिल्य के मंडल सिद्धांत में बारह राजा आते हैं। अगला प्रश्न है, सत्याग्रह के साथ अहिंसा को मिलाकर तुम संसार को अपने कदमों में ले आओगे, यह किसने कहा? इसके विकल्प हैं विनोबा भावे, महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण, बाबा आमटे। यह प्रसिद्ध कथन महात्मा गांधी का है। उन्होंने सत्याग्रह और अहिंसा के सिद्धांत पर चलने के लिए लोगों को प्रेरित किया और कहा कि अगर आप सत्याग्रह के साथ अहिंसा को मिला दोगे, तुम संसार को अपने कदमों में ले आओगे। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से लाइफ डिवाइन पुस्तक किसने लिखी? इसके विकल्प हैं Mahatma Gandhi, Savarkar, Aurobindo Ghosh, M N Roy. Life divine नामक पुस्तक अरबिंदो घोष के द्वारा लिखी गई है। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, गांधी के लिए स्वराज का अर्थ है। इसके विकल्प हैं, पहला है आत्मानुशासन, दूसरा है कानून का शासन, तीसरा है नैतिकता वाले अच्छे लोगों का शासन, चौथा है सबकी भलाई का लक्ष्य। गांधी जी स्वराज को सबकी भलाई का लक्ष्य, pursuit of good for all की बात करते हैं। विकल्प चार इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ किताब को लिखने वाला कौन है? इसके विकल्प हैं Mahatma Gandhi, Narendra Modi, Indira Gandhi, Maneka Gandhi. My experiment with truth नामक पुस्तक महात्मा गांधी ने लिखी है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भूदान आंदोलन किसके साथ जुड़ा है? इसके विकल्प हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, विनोबा भावे, गोखले। इसका सही उत्तर है विनोबा भावे। भूदान आंदोलन विनोबा भावे से संबंधित है। अगला प्रश्न है, हु वर द शूद्राज, यानी कि शूद्र कौन थे? इसके विकल्प हैं, शूद्र को किसने लिखा? ये किताब है हु वर द शूद्राज को लिखने वाला कौन है? इसके विकल्प हैं Mahatma Gandhi, Bhimrao Ambedkar, M N Roy, Vinoba Bhave. Who were the Shudras नामक जो पुस्तक लिखी है वह भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखी गई है। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, सोशलिज्म, सर्वोदय एंड डेमोक्रेसी किताब को लिखने वाला कौन है? यानी कि किताब दी है, उसका नाम है सोशलिज्म, सर्वोदय एंड डेमोक्रेसी। इसको किसने लिखा है? इसके विकल्प हैं जयप्रकाश नारायण, एम एन रॉय, अरबिंदो, महात्मा गांधी। इस किताब को जयप्रकाश नारायण के द्वारा लिखा गया है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, राज्य का आधार इच्छा है, बल नहीं, यानी कि will not force is the basis of the state किसका कथन है? इसके विकल्प हैं T S Green, Hobbes, Mill, Kant. जब आप स्टेटमेंट को पढ़ोगे, ये कई बार स्टेटमेंट आ चुका है और कई बार पूछा भी जाता है तो आदर्शवादी विचारक टी एस ग्रीन ने कहा था कि राज्य का आधार इच्छा है, न कि बल, यानी कि राज्य का आधार इच्छा है, न कि बल। ये कथन जो है आदर्शवादी विचारक टी एस ग्रीन का है। अगला प्रश्न है, श्री नरेंद्र मोदी किस गठबंधन से संबंधित हैं? इसके विकल्प हैं एनडीए, यूपीए, वाम मोर्चा, इनमें से कोई नहीं। नरेंद्र मोदी जो है एनडीए नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस के गठबंधन से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा देश नेम के संस्थापकों में से एक है? इसके विकल्प हैं चीन, यूएसए, युगोस्लाविया, इंग्लैंड। तो नेम के संस्थापकों में युगोस्लाविया, भारत, घाना, इंडोनेशिया, ये देश नेम के संस्थापकों में से एक माने जाते हैं। पाँच इसके संस्थापक देश हैं, उनमें युगोस्लाविया भी शामिल हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय राजनीति की व्याख्या करते हुए एक दल का वर्चस्व सिद्धांत उपयोग किसने किया? इसके विकल्प हैं मोरारजी देसाई, जयप्रकाश नारायण, रजनी कोठारी, वीपी सिंह। ये प्रश्न भी कई बार आ गया है कि भारतीय राजनीति में वन पार्टी डोमिनेंट शब्द किसने डिस्क्राइब किया है? ये किया था रजनी कोठारी ने। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, हमारे संविधान में मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए। इसके विकल्प हैं चौबीसवें संशोधन द्वारा, बयालीसवें संशोधन द्वारा, चौवालीसवें संशोधन द्वारा, तिहत्तरवें संशोधन द्वारा। भारतीय संविधान में बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा दस मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया था। वर्तमान में इनकी संख्या ग्यारह है। जो ग्यारहवां मूल कर्तव्य है वह अभिभावकों को अपने बच्चों को जो है छह से लेकर चौदह साल तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा दिलाना उनका कर्तव्य है। इस तरह की बातें लिखी गई है। वो ग्यारहवां हमारा मौलिक कर्तव्य है। तो वर्तमान में ग्यारह मूल कर्तव्य हैं और बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा दस मूल कर्तव्य जोड़े गए थे। इन मूल कर्तव्यों को स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर जोड़ा गया था। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में संशोधन करने का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? इसका सही उत्तर है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी का नाम बदलकर लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी कब रखा गया? इसके विकल्प हैं उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ उनसाठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ उनसत्तर। इस प्रश्न का सही उत्तर है उन्नीस सौ बहत्तर। राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी का नाम एलबीएस जो है उन्नीस सौ बहत्तर में रखा गया था। विकल्प एक इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, गंगा जल विवाद यानी कि गंगा वाटर डिस्प्यूट किन देशों के बीच में है? इसके विकल्प हैं भारत और बांग्लादेश, भारत और पाकिस्तान, भारत और श्रीलंका, भारत और नेपाल। जब आप गंगा वाटर डिस्प्यूट को पढ़ेंगे तो भारत और बांग्लादेश के बीच में गंगा वाटर डिस्प्यूट है। तो विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किस संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों से निकाल दिया गया? इस प्रश्न को हम कई बार पढ़ चुके हैं। चौवालीसवें संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की श्रेणी से निकाल दिया गया। विकल्प एक इसका सही उत्तर है, चौवालीसवां संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा। अगला प्रश्न है, सरकारी आयोग का संबंध किससे था? इसके विकल्प हैं विदेश नीति से, नदी जल बंटवारे से, केंद्र राज्य संबंधों से, सीमाओं के विवाद से। इसका सही उत्तर है केंद्र राज्य संबंधों से। उन्नीस सौ तिरासी में रणजीत सिंह सरकारिया की अध्यक्षता में सरकारी आयोग का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, किन देशों निम्न में निम्न देशों में से किस देश में संघात्मक सरकार है? इसके विकल्प हैं चीन, ब्रिटेन, फ्रांस, यूएसए। जब हम यूएसए की व्यवस्था को देखते हैं तो वहां पर संघीय सरकार है। चीन में साम्यवादी सरकार, एक पार्टी की सरकार चलती है और ब्रिटेन में एकात्मक प्रकार की सरकार है, लेकिन यूएसए में जो है संघात्मक सरकार चलती है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? तो यहाँ पर फ्रांस, ब्रिटेन और यूएसए ये तीनों ही सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं। जापान उसमें शामिल नहीं है, जापान जी फोर का सदस्य है। अगला प्रश्न है, दबाव समूह राजनीतिक दलों से इस प्रकार भिन्न है, यानी कि जो प्रेशर ग्रुप होते हैं वो पॉलिटिकल पार्टी से किस प्रकार भिन्न होते हैं। पहला है उनकी सदस्यता ज्यादा है, दूसरा है वो चुनाव लड़ते हैं, तीसरा वो व्यापक उद्देश्यों को लेते हैं, चौथा है उनका कार्य क्षेत्र बहुत सीमित है। तो इन दोनों में अगर हम अंतर देखें तो प्रेशर ग्रुप और पॉलिटिकल पार्टीज में जो सबसे बड़ा अंतर होता है वो होता है चुनाव लड़ने का, यानी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो चुनाव लड़ती हैं, लेकिन प्रेशर ग्रुप कभी भी चुनाव नहीं लड़ते हैं। तो ये जो है सबसे बड़ा डिफरेंस इसमें चुनाव लड़ने का है। विकल्प एक, सॉरी, विकल्प दो इसका सही उत्तर होगा कि जो राजनीतिक पार्टियां होती हैं वो चुनाव लड़ती हैं और जो दबाव समूह होते हैं वो चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। अगला प्रश्न है, बहुदलीय व्यवस्था किस देश में है? इसके विकल्प हैं भारत, चीन, यूके, यूएसए। तो जब हम इन सभी विकल्पों को देखेंगे तो भारत एक ऐसा देश है जहां पर बहुदलीय व्यवस्था है। चीन में साम्यवादी दल है, यूके में दो पार्टियां मुख्य हैं और यूएसए में भी जो है दो पार्टियां मुख्य रूप से चलती हैं, अन्य पार्टियां उतनी ज्यादा सक्रिय नहीं है। इसलिए भारत ऐसा देश है जहां पर बहुदलीय व्यवस्था की सरकार जो है प्रणाली अपनाई गई है।
अगला प्रश्न है, न्यू डिस्पोज डिस्पोटिज्म यानी कि नई तानाशाही किताब किसने लिखी? इसके विकल्प हैं Merton, Lord Hewart, Rudolf, Max Weber. जब आप नौकरशाही की आलोचना वाले चैप्टर को पढ़ोगे तो वहाँ पर लॉर्ड हीवर्ट ने नौकरशाही की आलोचना में न्यू डिस्पोज जो है किताब लिखी है। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रसंघ ने अपनी शुरुआत कितने देशों से की थी? आप जानते हैं कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद लीग ऑफ़ नेशन बना था और हमें बताना है कि कितने देश प्रारंभ में इसमें थे। इसके विकल्प हैं बारह, चौदह, बीस, बयालीस। इसका सही उत्तर है बयालीस। जब हम यूएनओ की बात करते हैं, यूएनओ में प्रारंभ इक्यावन देश थे, बाद में वर्तमान में हम बात करें तो एक सौ तिरानवे उसमें देश हैं। राष्ट्र संघ में जो है प्रारंभ में बयालीस सदस्य थे, वो बयालीस सदस्य शुरू हुआ था। अगला प्रश्न है, संविधान की मसौदा समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी के सामने प्रस्तावना का प्रस्ताव किसने किसने रखा था? तो इसके विकल्प हैं जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर, बी एन राव, महात्मा गांधी। आप जानते हैं कि संविधान की मसौदा समिति के सामने प्रस्तावना का प्रस्ताव जो रखा था वो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन हम इसको बोलते हैं। अगला प्रश्न है, सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र कब दिया? इसके विकल्प हैं उन्नीस सौ अड़तीस, उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ चालीस, उपरोक्त में से कोई नहीं। सुभाष चंद्र बोस ने वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में 1939 में कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। ऐसा माना जाता है कि सुभाष चंद्र बोस को महात्मा गांधी अध्यक्ष पद पर नहीं देखना चाहते थे, उनकी पसंद जो है सुभाष चंद्र बोस नहीं थे, इसलिए बाद में सुभाष चंद्र बोस ने जो है कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है 17 अक्टूबर 1940 को किसने व्यक्तिगत सत्याग्रह यानी कि इंडिविजुअल सत्याग्रह की शुरुआत की थी? इसके विकल्प हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, आचार्य विनोबा भावे और तीसरा विकल्प यहाँ पर दिया है महात्मा गांधी का। तो चार विकल्प दिए हैं। तो जब आप यहाँ पर देखोगे तो व्यक्तिगत सत्याग्रह को शुरुआत करने वाले जो पहले थे उनका नाम था आचार्य विनोबा भावे। तो यहाँ पर विकल्प पहले सत्याग्रही जो थे उसमें आचार्य विनोबा भावे थे। यहाँ पर विकल्प चार इसका सही उत्तर है। और दूसरा जो उसमें पार्टिसिपेशन किया था वो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। विकल्प दो इसका दूसरे नंबर पर आएगा, जो जवाहरलाल नेहरू थे वो दूसरे नंबर पर थे और पहले जो सत्याग्रही थे उसमें आचार्य विनोबा भावे थे।
अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहला स्वतंत्रता दिवस 26 जनवरी को मनाया, उसमें कौन सा वर्ष था वो? अगले इसके विकल्प हैं 1920 में, 1925 में, उन्नीस में, उन्नीस में। आप जानते हैं कि पूर्ण स्वतंत्रता की जो घोषणा की गई थी वो दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में की गई थी। उसके बाद 26 जनवरी 1930 को पहला जो है स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। तो विकल्प तीन इसका सही उत्तर है, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस। अगला प्रश्न है, नव मानवतावाद की वकालत किसने की? इसके विकल्प हैं जवाहरलाल नेहरू ने, एम एन रॉय ने, श्री अरबिंदो घोष ने, उपरोक्त में से कोई नहीं। न्यू ह्यूमनिज्म यानी कि नव मानवतावाद की वकालत करने वाले विचारक मानवेंद्र नाथ रॉय थे। विकल्प दो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने शिवाजी और गणपति त्योहार को राष्ट्रीय त्योहार में बदल दिया? इसके विकल्प हैं लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, वीर सावरकर, गोपाल कृष्ण गोखले। जब हम शिवाजी और गणपति त्योहारों की बात करते हैं तो बाल गंगाधर तिलक ने इन त्योहारों को राष्ट्रीय त्योहार में बदल दिया था ताकि लोगों को एकजुट किया जाए और स्वाधीनता आंदोलन में लोगों की सक्रिय भूमिका को उनके जो अपने फेस्टिवल हैं उनसे जोड़कर रखा जाए ताकि लोगों का पार्टिसिपेशन बढ़ सके। अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं। इसके विकल्प हैं तीन साल के लिए, पाँच साल के लिए, छह साल के लिए, दो साल के लिए। जब हम राज्यसभा के मेंबर्स की बात करते हैं तो राज्यसभा के मेंबर्स छह साल के लिए चुने जाते हैं। तो विकल्प तीन इसका सही उत्तर है, क्योंकि उसमें एक तिहाई सदस्य हर दो साल में क्या होते हैं, रिटायर होते हैं, बाहर आ जाते हैं। तो जो है छह एक जो सदस्य होता है उसका कार्यकाल दो वर्ष होता है। तो इसको आप एक बट्टा तीन सदस्य दो वर्ष में रिटायर होते हैं तो एक सदस्य आ जाएगा आपका तीन दूना छह वर्ष। तो एक सदस्य जो है वहाँ छह वर्ष के लिए रहता है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस संशोधन को ए मिनी रिवीजन या ए मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है? इसके विकल्प हैं चौबीसवें संशोधन को, दूसरा है छब्बीसवें संशोधन को, तीसरा है बयालीसवें संशोधन को, चौथा है अड़तीसवें संशोधन को। जब आप भारतीय संविधान को पढ़ेंगे तो भारतीय संविधान में सबसे ज्यादा जो बहुत ज्यादा संशोधन किए गए थे वो किए गए थे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में। उस समय देश में इमरजेंसी लगी थी, आपातकाल का समय था, तो उस समय के संशोधन जो बहुत सारे हुए थे इसे मिनी रिवीजन या मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है उन्नीस सौ छिहत्तर के बयालीसवें संशोधन को।
अगला प्रश्न है, भारत में एक व्यक्ति संसद का सदस्य न होने पर कितने अधिकतम समय तक मंत्रिमंडल का सदस्य रह सकता है? इसके विकल्प हैं छह सप्ताह तक, छह महीने तक, एक साल तक, उपरोक्त में से कोई नहीं। आपने अक्सर देखा होगा कि यदि कोई सांसद सदस्य प्रत्याशी या चुनाव हार जाता है, उसके बाद भी सरकार उसे जो है मंत्री पद दे देती है, उसे मंत्री बना देती है, बशर्ते कि उसे छह माह के अंतर्गत लोकसभा का या राज्यसभा का सदस्य बनना होता है। तो छह माह का समय होता है, यहाँ पर विकल्प दो इसका सही उत्तर है, छह महीने तक वह जो है मंत्री रह सकता है और छह महीने के अंतर्गत जो है उसे या तो लोकसभा का या फिर राज्यसभा से निर्वाचित होकर आना होता है। तो विकल्प दो इसका सही उत्तर है, छह महीने तक। अगला प्रश्न प्रश्न है, सरकार की मंत्रिमंडलीय व्यवस्था पहली बार कहाँ शुरू हुई? इसके विकल्प हैं ग्रीस, यूएसए, ब्रिटेन, कनाडा। तो सरकार की जो मंत्रिमंडली यानी कि कैबिनेट सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है, उसकी शुरुआत जो सबसे पहले हुई थी वो ब्रिटेन से हुई थी। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है, ब्रिटेन। आप जानते हैं कि संसदों की जननी भी हम ब्रिटेन की संसद को कहते हैं और संसदीय प्रणाली ब्रिटेन में चलती है। भारत ने अपने यहाँ संसदीय व्यवस्था का जो आधार बनाया है वो ब्रिटेन को ही बनाया है और कैबिनेट सिस्टम आप जानते हैं कैबिनेट के द्वारा संसदीय प्रणाली में सारे निर्णय लिए जाते हैं। तो ये मंत्रिमंडल व्यवस्था जो है ब्रिटेन से शुरू हुई थी। विकल्प तीन इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष था? आप जानते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। विकल्प एक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी योग्यता लोकसभा का चुनाव लड़ने के लिए आवश्यक नहीं है? पहला है भारत की नागरिकता, दूसरा है पच्चीस वर्ष की आयु, तीसरा है स्वास्थ्य दिमाग, चौथा है स्नातक। जब आप भारतीय संविधान में लोकसभा के निर्वाचन की योग्यता को पढ़ेंगे तो वह भारत का नागरिक हो, उसी की आयु पच्चीस वर्ष की हो, वह स्वस्थ दिमाग का हो, यानी कि वो मानसिक स्थिति उसकी ठीक हो, लेकिन वह स्नातक हो, पढ़ने की, शिक्षित की ऐसी कोई उम्र नहीं है। अशिक्षित लोग या कम पढ़े लिखे लोग भी लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं, बशर्ते कि भारत की नागरिकता हो, पच्चीस वर्ष की आयु हो और स्वस्थ दिमाग या स्वस्थ मानसिक स्थिति उसकी हो, तो ये है। तो यहाँ पर विकल्प चार जो है स्नातक जो है इसकी योग्यता नहीं है। अगला प्रश्न है, अध्यक्षीय सरकार किस सिद्धांत पर कार्य करती है? इसके विकल्प हैं शक्तियों का पृथक्करण, शक्तियों का बंटवारा, शक्तियों का सम्मिश्रण और शक्तियों का केंद्रीकरण। जब आप अध्यक्षीय सरकार यानी कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की बात करते हैं तो वह सेपरेशन ऑफ पावर यानी कि शक्तियों के पृथक्करण सिद्धांत पर काम करती है। विकल्प एक इसका सही उत्तर है।
तो बाकी जब हम बात करते हैं शक्तियों का बंटवारा, डिवीजन ऑफ पावर, ये संघीय व्यवस्था की बात है। जब हम बात करते हैं फ्यूजन ऑफ पावर, शक्तियों का सम्मिश्रण, ये संसदीय व्यवस्था है, ये संसदीय व्यवस्था है। तो इस तरह से यहाँ पर दो तीन व्यवस्था दी है। पहली जो व्यवस्था है वो आपकी अध्यक्षात्मक की है कि सेपरेशन ऑफ पावर हो, शक्तियों का पृथक्करण हो, शक्तियों का बंटवारा यानी कि डिवीजन ऑफ पावर की जब बात आती है तो इसे हम बोलते हैं कि यह आपकी संघीय व्यवस्था है। जब हम शक्तियों का सम्मिश्रण कहते हैं, फ्यूजन ऑफ पावर्स कहते हैं, तो यह व्यवस्था जो चलती है यह संसदीय व्यवस्था है। आज के इस प्रश्न पत्र में जो कि पीजी ENTRANCE EXAM वर्ष 2016 का है, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, हमने उन पर चर्चा की है। आप इन प्रश्नों का विस्तृत रूप से अध्ययन कीजिए, प्रतियोगी परीक्षा में या आपके लिए मददगार साबित हो सकते हैं। प्रश्नों की व्याख्या करने की अपनी तरफ से हमारी पूरी कोशिश होती है, लेकिन समय का अभाव होता है, इसलिए आप समय की विस्तृत जो अध्ययन करते हैं उसके लिए आप इंटरनेट, अन्य संसाधनों का सहारा लीजिए और UGC NET, state SET, PG, PGT, TGT, PhD, assistant professor, अन्य पेपरों के अध्ययन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल से आप अध्ययन कर सकते हैं। हम अन्य राज्यों के जो पेपर हमारे पास उपलब्ध होंगे इंटरनेट की सहायता से या अन्य माध्यमों से जैसे भी मिलेंगे हम आपके सामने उनको रखेंगे। आज के इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।